नमस्कार दोस्तों, india iq में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे कि दुनिया के किसी भी देश की टेस्ट क्रिकेट की टीम हो, लेकिन उसकी ड्रेस सफेद ही क्यों होती है, सारे देशों में एक जैसा सिस्टम क्यों है, इसके बारे में बताएंगे। लेकिन उससे पहले, शुरुआत करने से पहले, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल india iq सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। क्रिकेट की शुरुआत से ही इस खेल की पोशाक सफेद रंग की रही है। क्रिकेट वैसे तो 19वीं सदी के उत्तरार्ध में शुरू हुआ, लेकिन इसका असल में विकास 19वीं सदी के भी बाद में हुआ। सन 1900 के पहले क्रिकेटरों की ड्रेस निर्धारित नहीं होती थी, वह मैदान में कई बार साधारण कपड़ों के साथ भी उतर जाते थे। लेकिन सन 1900 के बाद चूंकि क्रिकेट एक प्रोफेशनल खेल के रूप में उभर चुका था, इसलिए क्रिकेट में ड्रेस कोड को तवज्जो दी जाने लगी। क्रिकेट के शुरुआती दौर में टेस्ट क्रिकेट का प्रचलन था, जब 6 दिन खेल खेला जाता था, सुबह से शाम तक खेल खेले जाते थे। दिन में मैदान में धूप से क्रिकेटरों को बचाने के लिए क्रिकेट में सफेद रंग की पोशाक को तवज्जो दी जाने लगी और बाद के सालों में क्रिकेट की प्रोफेशनल पोशाक सफेद बन गई। शुरुआत के जॉक स्ट्रैप साइकिलिंग के लिए अनिवार्य रहता था, लेकिन बाद के सालों में क्रिकेटरों को घायल होने से बचाने के लिए क्रिकेट में इसे भी अनिवार्य कर दिया गया। क्रिकेटरों की आधुनिक ड्रेस को ज्यादा इलास्टिक के इस्तेमाल से बनाया जाता है ताकि खिलाड़ियों को मैदान में डाइव लगाते समय चोट न लगे और वे आराम से अपने काम को अंजाम दे सकें। क्रिकेटरों की शर्ट और जंपर्स लंबे स्लीव वाले होते हैं। वनडे क्रिकेट में रंगीन ड्रेस को 90 के दशक की शुरुआत में लागू किया गया। ऑस्ट्रेलिया में सन उन्नीस सौ बानवे में खेले गए विश्व कप में पहली बार रंगीन ड्रेसों का इस्तेमाल किया गया। हालांकि सन उन्नीस सौ बानवे के बाद में रंगीन ड्रेस को सीमित ओवरों के क्रिकेट के लिए अनिवार्य कर दिया गया, लेकिन टेस्ट क्रिकेट को परंपरागत सफेद पोशाक में ही आज भी खेला जाता है। टेस्ट क्रिकेट में लाल रंग की गेंद का प्रयोग किया जाता है, वहीं वनडे क्रिकेट में सफेद रंग की गेंद का इस्तेमाल किया जाता है। तेज गेंदबाज के खिलाफ बल्लेबाजी करते वक्त बल्लेबाज को हेलमेट लगाने के सख्त निर्देश रहते हैं, लेकिन क्रिकेट में हेलमेट का प्रचलन कैसे और किन हालातों में शुरू हुआ, इसके बारे में अलग-अलग जानकारों के अलग-अलग मत हैं। पूर्व भारतीय क्रिकेटर रमन लांबा की मैदान में गेंद लगने से मौत हो जाने और पूर्व पाकिस्तानी क्रिकेटर अब्दुल अजीज की इन्हीं हालातों में मौत के बाद विश्व क्रिकेट को हेलमेट की जरूरत की ओर ध्यान देने के लिए मजबूर किया। लेकिन इन घटनाओं के कई सालों बाद भी क्रिकेटरों को हेलमेट पहनना अनिवार्य नहीं किया गया। मैदान में खतरनाक बल्लेबाजी को लेकर चर्चा 1932-33 में एशेज सीरीज के दौरान भी की गई थी, जब इंग्लैंड के गेंदबाजों ने ऑस्ट्रेलिया के बल्लेबाजों के शरीर को निशाना बनाते हुए लगातार शॉर्ट पिच गेंदों से उनका स्वागत किया था। बाद में 70 के दशक की शुरुआत में वेस्टइंडीज के गेंदबाजों की आग उगलती हुई गेंदों ने बल्लेबाजों को हेलमेट पहनने के लिए मजबूर कर दिया।
इस समय वेस्टइंडीज की टीम में माइकल होल्डिंग, एंडी रॉबर्ट और वर्नन होल्डर जैसे तेज गेंदबाजों की तिकड़ी गेंदबाजी का प्रभार संभाल रही थी। इनकी तेज रफ्तार वाली बाउंसर गेंदों को झेलना कई बार बल्लेबाजों के लिए बेहद मुश्किल होता था। भारत के क्रिकेटर नरीमन कॉन्ट्रैक्टर ने वेस्टइंडीज में क्रिकेट गेंद से घायल हो जाने के बाद क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कर दी थी। क्रिकेट में हेलमेट का इस्तेमाल 1970 के दशक बाद में धीरे धीरे प्रचलन में आया। क्रिकेट में हेलमेट का इस्तेमाल 1970 के बाद से धीरे धीरे प्रचलन में आया। हालांकि इस दौर में क्रिकेटर अपने आप को घायल होने से बचाने के लिए एक विशेष प्रकार की टोपी का इस्तेमाल किया करते थे। हेलमेट का इस्तेमाल पहली बार ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर ग्राहम नील ने सन 1978 में वेस्टइंडीज के खिलाफ खेले जाने वाले मैच में पहले किया था। इसके बाद यह हेलमेट क्रिकेट में बेहद लोकप्रिय हो गया और बाद में हेलमेट को विश्व के ज्यादा से ज्यादा क्रिकेटर वरीयता देने लगे। वेस्टइंडीज के विवियन रिचर्ड ने अपने पूरे क्रिकेट जीवन में हेलमेट के साथ खेलने में खुशी जाहिर नहीं की और वह मैदान पर बिना हेलमेट के खेलने के लिए आते थे। क्रिकेट की शुरुआत में एक अलग तरह के हेलमेट का इस्तेमाल किया जाता था, जिसमें हवा आने की जगह नहीं रहती थी, जिसके कारण यह काफी गर्म हो जाता था और बल्लेबाज को दिक्कतों का सामना करना पड़ता था। बाद में इन हेलमेटों की जगह आधुनिक हेलमेटों ने जगह ले ली और इन हेलमेटों को खिलाड़ियों की परेशानियों को ध्यान में रखते हुए बनाया गया। इन हेलमेटों का निर्माण ढले हुए प्लास्टिक व फाइबर से किया जाता है, जो आधुनिक हेलमेट है इनका। साथ ही हेलमेट को मजबूती देने के लिए दोनों कानों के करीब स्टील की तिल्लियां लगाई जाती हैं। साथ ही खोपड़ी में हवा आने और जाने के लिए पर्याप्त छिद्र बनाए जाते हैं, छेद बनाए जाते हैं ताकि सिर को हवा लग सके। सन 1990 के बाद से हेलमेट को क्रिकेट में अनिवार्य कर दिया गया। चलिए दोस्तों, आज हमने आपको इस वीडियो में टेस्ट क्रिकेट और क्रिकेट से जुड़े हुए दूसरे कई महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में जानकारी दी। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट बॉक्स में अपनी राय दीजिए ताकि आगे भी हम ऐसे वीडियो बना सकें। अब तक आपने हमारे चैनल india iq को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी क्रिकेट से जुड़ी हुई और हमारे इस india iq चैनल पर नॉलेज से जुड़ी हुई हर तरह की वीडियो मिल सके और उन्हें भी ये जानकारी हो सके। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।